सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि हम प्रीवियस ईयर के सेट जो है लगभग आपको सभी ऑलरेडी प्रैक्टिस करा चुके हैं। एक नई सीरीज हम आपके लिए लेके आए हैं जिसमें हम सन 2011 से लेकर अभी तक यानी कि 2018 तक जितने भी आपके प्रश्न ईवीएस सेक्शन में यानी कि पर्यावरण में हो चुके हैं उन सभी को जो है मात्र दो वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर हम केवल और केवल प्रश्न और उनके उत्तर ही जो है वो देखेंगे, जिससे कि आपका एक क्विक रिवीजन हो सके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो सभी। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 121 से। प्रश्न है आपका निम्नलिखित, मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो है वो आपका 2011 का जो है वो सेट है। यहाँ से 30 प्रश्न हम एकदम बेसिक से जो है वो यानी कि एकदम लास्ट से स्टार्ट कर रहे हैं 2011 से। प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? सही उत्तर होगा आपका option number one, W W F full form होती है वर्ल्ड वाइल्ड फंड, जिसे हम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड भी कहते हैं। अगला प्रश्न 122 है, कीटनाशकों के अत्यधिक इस्तेमाल से होगा। तो कीटनाशकों के अत्यधिक इस्तेमाल से जो है वो जल प्रदूषण होता है, वायु प्रदूषण भी होता है, परंतु कीटनाशक जो है छिड़काव आप देखते हैं खेतों में ज़्यादा होता है तो वहाँ से जल प्रदूषण जो है वो ज़्यादा होता है। तो आपका ऑप्शन वायु प्रदूषण भी है, परंतु यहाँ पर जल प्रदूषण सही माना गया है। अगला प्रश्न है 123, लवण जो जल का अवशोषण करता है वो क्या कहलाता है? तो ये जो है वो हाइग्रोस्कोपिक लवण जो है वो कहलाता है। ऑप्शन 1 आपका सही हो जाएगा, हाइग्रोस्कोपिक लवण। अगला 124 है, पारिस्थितिक तंत्र एवं प्राकृतिक अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों का जीवन अक्षम, जनसंख्या का रखरखाव और प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद जो है वो कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा ये जो है वो अपस्थानीय संरक्षण होता है। और एक होता है आपका स्वस्थानीय और एक होता है अपस्थानीय। तो अपस्थानीय संरक्षण के अंतर्गत पारिस्थितिक तंत्र और जो प्राकृतिक अधिवास हैं उनका संरक्षण या उनके प्राकृतिक वातावरणों में प्रजातियों का जीवन अक्षम, जनसंख्या का रखरखाव और प्रतिप्राप्ति जो है उसके लिए आप कह सकते हैं ये प्रयुक्त पद होता है, जो कि आपके प्रश्न में ही पूछा गया था। अगला प्रश्न 125 है, एक्सप्लेनेशन डिटेल में हम सबके बारे में ऑलरेडी बता चुके हैं, इसलिए हम यहाँ पर रिपीट नहीं कर रहे हैं। प्रश्न है अगला 125, सामुद्रिक कच्छपों को जीवंत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि वे 150 मिलियन वर्षों से अधिक समय से पृथ्वी में उपस्थित हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाई जाने वाली 5 प्रजातियों के समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या जो है वो किसकी है? सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर 3, ऑलिव रिडले की है। ये जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप में जो जल भाग है उसमें पाई जाने वाली 5 प्रजातियों में से सबसे अधिक इनकी संख्या है।
अगला प्रश्न 126 है, विश्व उष्मायन के लिए निम्न में से कौन सा एक कारक है? तो विश्व उष्मायन जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं उसके लिए वाहनों से निकली गैस ऑप्शन वन आपका हो जाएगा। अगला है धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है? तो धातु में प्रस्तर जो है वो किसे कहा जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर अयस्क जो है इसको कहा जाता है। अगला प्रश्न है 128, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। तो किसका अवशोषण करते हैं? वे जो है कार्बन डाइऑक्साइड का जो है वो अवशोषण करते हैं। 129 है भूकंप मापा जाता है, तो आप सभी जानते हैं भूकंप जो है वो रिएक्टर पैमाने पर जो है वो मापा जाता है। ऑप्शन फोर जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 130 है, महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण है। तो क्या कारण है? ध्रुवीय प्रदेश में बर्फ का पिघलना। 131 प्रश्न है, वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सी है? तो ये जो है वो SO2 यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड है। वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है किसके द्वारा? तो ये जो है वो वृक्षों के द्वारा कम किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी जानते हैं 5 जून को जो है वो मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सूर्य की हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? तो ओजोन स्तर जो है वो सुरक्षित रखता है। अगला है, किसी जगह के फ्लोरा और फौना, ये फना नहीं है ये फौना है, फ्लोरा और फौना जो है वो सुरक्षित जो है वो या कह सकते हैं सूचित जो है वो करते हैं। तो किसको सूचित करते हैं? ये जो है आपका पेड़ पौधों और जंतुओं को सूचित करते हैं। ये प्रश्न आपका काफ़ी बार पूछा जाता है, ध्यान जरूर रखिएगा। प्रश्न 136 है, पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? तो ये जो है वो तालाब होता है। कौन जीवीय कारक नहीं है आपको बताना है, तो जीवीय कारक नहीं में आपका हो जाएगा प्रस्तर यानी कि पत्थर जो है उसमें जीवी कारक नहीं है। अगला है, अधिकतर पेड़ पौधे कहाँ पाए जाते हैं, कौन से मंडल में? तो ये जो है वो स्थल मंडल में पाए जाते हैं। अगला है, और यदि आपसे पूछ लिया जाए कि पेड़ पौधे जो है वह स्थल मंडल में पाए जाते हैं, उसका रीज़न क्यों? क्योंकि पेड़ पौधे जो हैं उनको अपने वृद्धि और विकास के लिए जो घटक होते हैं वो स्थल मंडल जो है उस पर कह सकते हैं आसानी से प्राप्त हो जाते हैं। अगला प्रश्न 139 है, अन्य मृत जंतुओं पर निर्वाह करने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें हम कहते हैं स्कैवेंजर। स्कैवेंजर जो है भोजन के लिए अन्य मृत जो जंतु होते हैं उन पर निर्भर रहते हैं। अगला प्रश्न 140 है, सीएनजी संक्षिप्त रूप किसका है? तो ये जो है वो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है आपका ऑप्शन नंबर टू जो है वो हो जाएगा। अगला प्रश्न 141 है, निम्न में से कौन विश्व उष्मायन का कारण है? तो कौन सा सही होगा? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, वायु प्रदूषण जो है वो विश्व उष्मायन, जिसको मैंने पहले बताया ग्लोबल वार्मिंग, उसके लिए उत्तरदायी है।
अगला है महासागर पृथ्वी पृष्ठ के अधिकांश जगह आवृत किया गया है। आवृत का होता है मतलब ढका है, जो लगभग है कितना है, तो ये जो है वो तीन चौथाई है। महासागर जो है वो तीन चौथाई है और एक चौथाई यानी जो बाकी बचा है ये जो है आपका स्थल मंडल है। तो हो सकता है स्थल मंडल अब अगली बार पूछ लिया जाए। अगला स्टेलेक्टाइट एवं स्टेलेगमाइट में निक्षेपण किसका होता है? ये बीटीसी के कोर्स में आपका था, जो रिस रिस कर जो है आपकी कह सकते हैं नीचे ही कोनेदार जो है वो बनती हैं जो चट्टानें, उनको हम इन्हीं नामों से जानते हैं। और इनमें निक्षेपण किसका होता है, तो ये होता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट का। अगला है निम्न में से कौन वायु प्रदूषण का एक उदाहरण है? तो ये जो है वो आपका धुआं कुहासा भी होता है, वाहनों से निकलने वाली गैसें, जलती हुई लकड़ियाँ, चारकोल या निकली गैस, उपरोक्त सभी आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत तथा दूसरे देशों में प्रदूषण को रोकने के लिए बनाए गए नियम किसका प्रयोग करते हैं? तो किसका प्रयोग कह, कह सकते हैं कि किसके रोक पर जो है वो बल दिया जाता है, तो ये आपका हो जाएगा प्लास्टिक के जो है वो थैले हो जाएगा। अगला प्रश्न, हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का परसेंटेज, देखिए यहाँ परसेंटेज से भी रिलेटेड आपका प्रश्न है, इससे पहले भी पूछा जा चुका है। वहाँ पर पूछा गया था कि किन दो प्रतिशत का जो है सर्वाधिक मान होता है, तो वहाँ पर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन सही था, तो इनका परसेंटेज अवश्य ध्यान रखिएगा। यहाँ पर क्या सही होगा, ऑप्शन नंबर फोर इक्कीस परसेंट होता है और पॉइंट में कहा जाए तो बीस पॉइंट समथिंग भी जो है इसे देखा जाता है। अगला है परम तापक्रम पैमाना कौन सा होता है, तो ये जो है वो आपका केल्विन जो है वो होता है। प्रकाश संश्लेषण संपादित किसमें होता है, तो ये जो है सभी हरे पौधों में होता है। अगला है ध्वनि या ध्वनि प्रदूषण किसमें मापा जाता है, तो ध्वनि प्रदूषण डेसिबल में मापा जाता है। और अगला 2011 का लास्ट सेट का प्रश्न है कि निम्न में से कौन पर्यावरण के लिए हानिकारक है, तो पर्यावरण के लिए हानिकारक जो है वो प्लास्टिक होती है। तो ये सारे हमारे प्रश्न समाप्त हुए 2011 के। अब हम बढ़ते हैं हम अपने नए सेट की तरफ। तो यहाँ से हमारा सेट स्टार्ट कौन सा हो रहा है, सन 2013 का, क्योंकि 12 में जो है आपका नहीं हुआ था। तो 2013 के देखते हैं। चलिए 30 प्रश्न, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं प्रश्न 121 की तरफ कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है, तो राजस्थान ही जो है यहाँ पर सही होगा, जिसकी कोई समुद्री सीमा नहीं है। अगला है किस किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जाती है तो किससे की जाती है, ये जो है वो बी ओ डी से की जाती है। फुल फॉर्म होता है इसका बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगला प्रश्न देखते हैं 123 प्रश्न है आपका कि वायरस संक्रमण से होने वाला रोग कौन सा है, तो जुकाम जो है यहाँ पर ऑप्शन तीन आपका सही हो जाएगा।
124 प्रश्न है कि भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तथ्य जो है वो क्या होता है? तो ये जो है वो वृष्टि होता है। ये वृष्टि यदि आपको नहीं पता है क्या होता है तो वृष्टि होता है पानी बरसना, तो यही जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। अगला प्रश्न 125 है कि वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? परतों से संबंधित भी एक प्रश्न अवश्य पूछ लिया जाता है, तो थोड़ा सा अच्छे से इसको ध्यान रखिएगा। तो सबसे ठंडी परत की बात करें, ऑप्शन टू आपका जो है वो मध्यमंडल हो जाएगा, क्योंकि पृथ्वी तल से जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं तापमान घटता है, फिर बढ़ता है, फिर घटता है और मध्यमंडल पर कह सकते हैं या मध्यमंडल के बाद फिर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। तो मध्यमंडल की जो मध्य सीमा है उसमें तापमान गिरकर जो है माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो है वो पहुँच जाता है। माइनस हंड्रेड है, आप समझ सकते हैं ये कितनी ठंडी परत होगी। प्रश्न अगला है 126 कि निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? ग्रीन हाउस गैस के लिए ट्रिक हम आपको बता चुके हैं, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैस। मीना का मतलब मी से मीथेन हो जाएगा, ना से नाइट्रोजन हो जाएगा, का से जो है कार्बन डाइऑक्साइड और जलवा से जलवाष्प। तो ये सभी आपकी ग्रीन हाउस गैसेस हैं। यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा एक ग्रीन हाउस गैस है, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा मीथेन, मैंने आपको बता दिया। अगला है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना जो है वो किस वर्ष हुई थी? तो कब हुई थी? 1973 में जो है वो हुई थी। अगला है, पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 मेरिडियम यामोत्तर पर खींची है? तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर पहला, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है इसे कहते हैं। अच्छा प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गोल्फ ऑफ मन्नार मैरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? तो किस राज्य में है? ये जो है वो तमिलनाडु में, ऑप्शन टू आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात जो है वो कितना है? तो पहला ऑप्शन होगा 940 अनुपात 1000। अगला है, निम्नलिखित में से किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है? सभी जानते हैं केचुआ को कहा जाता है, क्योंकि केचुआ कह सकते हैं मिट्टी को जो खोद कर बिल बनाता है उससे मिट्टी जो है वो उसमें ऑक्सीजन की पूर्ति होती है और कह सकते हैं वो उपजाऊ बन जाती है। अगला है, पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है? तो ध्यान रखिएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन उत्तराखंड जो है वो सही हो जाएगा, क्योंकि चिपको आंदोलन की शुरुआत ही 1973 में जो है वो हुई थी उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले से। अगला प्रश्न देखते हैं 133। अगला प्रश्न 133 है, जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो इटियोलॉजी जो है इसमें विभिन्न प्रकार के रोगों की विवेचना संबंधी, नियोलॉजी में तंत्रिका तंत्र से संबंधी रोग, इथोलॉजी में आपका जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तो सभी ऑप्शन आपको पता चला। अगला प्रश्न 134 है, समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ये जो है वो आपका ऑप्शन नंबर तीन आयोडीन जो है वो सही हो जाएगा, इसका महत्वपूर्ण स्रोत है। आप जानते हैं इसकी कमी से शरीर में जो है वो घेंघा रोग हो जाता है और जो थायराइड ग्रंथियाँ होती है उसमें सूजन भी आ जाती है।
अगला है सैके लाइकेन है, तो ये क्या है? ये जो है वो सहजीवी है। सहजीवी होता क्या है? ऐसे जंतु या पौधे जो साथ रहकर क्या करते हैं, एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? सहजीवी कहते हैं। जिनमें राइबोसोम आप कह सकते हैं या साइकिल लाइकेन, ये सभी जो है वो आते हैं। अगला है सीएनजी का ईंधन के रूप में किसमें इस्तेमाल होता है? तो वाहनों में बिल्कुल होता है, उद्योगों में भी होता है। खाना बनाने में आप सीएनजी का नहीं एलपीजी का यूज़ करते हैं, आपका ऑप्शन कट जाएगा। और देखिए चौथा ऑप्शन वाहन और उद्योग दोनों ही दे रखा है, तो पहला दूसरा दोनों आ जाएंगे, तो यही आपका फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है पर्यावरण जागरूकता का किसके द्वारा सृजन किया जा सकता है? तो किसके द्वारा? ऑप्शन टू क्षेत्रीय भ्रमण जो है आपका सही हो जाता है, क्योंकि पर्याप्त जो आप कह सकते हैं अनुभव चाहिए होता है या कह सकते हैं प्रत्यक्ष अनुभव आप कह सकते हैं, उसके द्वारा जो बच्चे सीखते हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ही वैल्यूएबल होता है। अगला है एलपीजी किसका संक्षिप्त रूप है? तो फुल फॉर्म होती है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। अगला है पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित करती है? तो सभी जानते हैं आप, जो पराबैंगनी किरणें हैं उनको अवशोषित करती हैं। अगला है चमकादार जो है वो स्तनधारी है, तो चमकादार स्तनधारी है क्योंकि वह जो है वो रीज़न क्या है, क्योंकि जो है वो बच्चे देता है। अगला है पर्यावरण की परिभाषा क्या है? तो सबसे बेस्ट जो परिभाषा है वो पहला ही है कि एबायोटिक एवं बायोटिक घटक। इससे पहले भी प्रश्न अभी इससे रिलेटेड आया था, वहाँ पर भी मैंने आपको बताया। अगला है निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में से कौन सी संस्था है जो वन्य जीवन संरक्षण के प्रति समर्पित है? तो कौन सी है? यूएनडीपी आपका सही हो जाएगा, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। और ये जो यूएनडीपी आप देख रहे हैं ये यूएनओ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी एक संस्था है। अगला प्रश्न 143 है, कृत्रिम वर्षा के लिए मेघ बीजन के लिए प्रयुक्त रसायन जो है वो कौन सा है? ये जो है वो सिल्वर आयोडाइड होता है कृत्रिम वर्षा के लिए। अगला है बायोडीजल तैयार किया जाता है, तो किससे तैयार किया जाता है? ये प्रश्न आपका काफ़ी बार पूछा जा चुका है, जेट्रोफा, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, दिवस से संबंधित भी प्रश्न आपके एक ना एक पूछे जाते हैं, तो विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। अगला है सिल्वीकल्चर संबंधित किससे है? तो सिल्वीकल्चर संबंधित है आपका वन एवं वन्य उत्पाद से संबंधित। अगला है निम्नलिखित में से किस जनपद में चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? तो ये जो है वो चंदौली जो है आपका सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के चंदौली में जो है वो स्थित है। अगला है निम्नलिखित में से कौन द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता है? तो द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता में आपका ऑप्शन जो टू है सांप, ये जो है वो सही हो जाएगा। हाथी जो है ये आपका और साथ में बकरी जो है ये दोनों ही आपके प्रथम श्रेणी के हैं। सांप जो है आपका द्वितीय श्रेणी का है और जो शेर है वो आप कह सकते हैं तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता है।
शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी हिसाब से जो है वो डिवीज़न किया गया है। अगला 149 है, झूम खेती होती है तो झूम खेती जो है वो मेघालय में जो है वो होती है। झूम खेती आप कह सकते हैं जो पर्वतीय या जो पठारी भाग हैं उनमें जो वन होते हैं उनको काट कर की जाने वाली एक अस्थायी जो है वो कृषि पद्धति होती है। भारत में कहाँ कहाँ होती है? तो ये पूर्वोत्तर जो राज्य हैं जैसे कि मेघालय है, और मेघालय का ऑप्शन में ना होता तो नागालैंड भी काफ़ी बार लिखा पूछ लिया जाता है, तो वो भी ध्यान रखिएगा, मेघालय या नागालैंड इनमें जो है वो की जाती है। लास्ट हमारा प्रश्न है 2013 सेट का, शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? तो किसका है? तो उत्तर हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन टू कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो है वो शुष्क बर्फ जो है उसका ठोस रूप होता है। तो यहाँ पर हमारे सेट समाप्त हुए 2013 के, यहाँ से हमारे स्टार्ट हो रहा है 2014 का। हम बैक से चल रहे हैं 2011, फिर 13, फिर ऊपर ऊपर बढ़ते हैं डायरेक्ट हम 2018 तक तो आएंगे। तो चलिए देखते हैं अब सन 2014 सेट के जो है वो 30 प्रश्न। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जो अगला इसका सेकंड पार्ट आधे जो बच्चे हमारे प्रश्न होंगे वो आपसे मिस ना हो। प्रश्न अगला 121 है कि वायुदाब नापने वाला यंत्र जो है वो किस नाम से जाना जाता है? तो बैरोमीटर आपका ऑप्शन वन जो है वो सही हो जाता है, ऑप्शन वन। अगला है बीटी कपास जो है वो क्या है? तो बीटी कपास जो है एक ट्रांसजेनिक पौधा होता है, ध्यान रखिएगा ये एक ट्रांसजेनिक पौधा होता है जिसमें प्राकृतिक रूप से कीटनाशक उत्पादित करने की क्षमता होती है, जिसके कारण आप कह सकते हैं यह स्वतः ही जो हानिकारक कीट होते हैं, कीड़े होते हैं, उससे अपनी सुरक्षा कर लेता है। और इसमें ये जो गुण पाया जाता है वो बैसिलस थुरिनजिएंसिस नामक एक जीवाणु होता है, उसकी उपस्थिति के कारण होता है। एक्सप्लेनेशन में हम ऑलरेडी बता चुके हैं, परंतु इंपॉर्टेंट था इसीलिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। तो एक ट्रांसजेनिक पौधा हो जाएगा। अगला है कि कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? तो कौन सा है? बात करें उत्तर की तो सही हो जाएगा आपका option number one S O two यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड अम्लीय वर्षा का एक प्रमुख कारक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिक तंत्र है? तो कौन सा है? पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, जिसको हम क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। अगला है 125 निम्नलिखित में से कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है? तो कैल्शियम कार्बाइड जो है आपका यूज होता है, ऑप्शन तीन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? इस टाइप के प्रश्न आपके काफ़ी बार पूछे जाते हैं क्योंकि उत्तराखंड TET में भी इस टाइप से प्रश्न पूछा गया था। तो सही उत्तर होगा आपका option number two, typhoid. Typhoid रोग जो है वो साल्मोनेला टाइफोसा नामक जो जीवाणु है उससे होता है। इसे हम आंत का बुखार भी कहते हैं। हो सकता है आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाए आंत का बुखार किसे कहते हैं। आपके ऑप्शन में चिकनगुनिया, मलेरिया, टाइफाइड इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं। तो ये रोग जो है वो दूषित जल पीने से होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। देख रहे हैं आप यहाँ पर ग्रीन हाउस गैसों से प्रश्न पूछा ही जा रहा है। ट्रिक मैंने जो बताई थी उससे अगर आपको ध्यान होगा तो आप कह सकते हैं सीओ, जिसे हम कहते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, ये जो है आपकी नहीं होती है। तो आपका ऑप्शन तीन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, क्योंकि यहाँ पर नहीं जो है वो पूछा था। अगला है, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है, आपको बताना है। तो ये सही होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, सरसों, जिनके बीज में जो है वो दो पत्र यानी कि पत्र हम कहते हैं दल को, दो दल जो है वो पाए जाते हैं। जैसे कि सरसों हो गया, जैसे कि चना हो गया, जैसे कि दालें हो गई, जैसे कि सोयाबीन हो गया, ये सभी जो हैं जिनमें द्विबीजपत्री जो है वो आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे, जिसमें जो है या जिनके बीज में जो है वो दो पत्र या दल जो है वो होते हैं। तो सरसों, चना, दालें, सोयाबीन, सरसों, चना, दालें, सोयाबीन, बार बार बोलिए आपको याद हो जाएगा। अगला प्रश्न 129 है, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? तो जल का अधिग्रहण जो है वो जाइलम के द्वारा होता है। और यदि बात करें फल यानी कि जो भोजन है वो किससे प्राप्त होता है, तो वो जो है वो फ्लोएम से प्राप्त होता है। तो फ्लोएम जो है वो फल, जाइलम जो है वो जल। अगला प्रश्न 130 है, कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? तो आप इनको पढ़ के देखिए तो सबसे पहले आप ऋग्वेद का नाम लेते हैं, तो यही आपका प्रथम साहित्य स्रोत भी होता है, ऋग्वेद आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में 99% भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? यही मैंने आपसे कहा था, पूछा गया था, तो ध्यान रखिएगा। सही उत्तर कौन सा होगा? सही होगा ऑप्शन नंबर टू, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन। अगला प्रश्न है, पर्यावरणीय अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या होता है? तो ये जो है छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव जो है वो होता है। प्रश्न अगला है, कार्यकीय रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है, इसको कैसे पहचानेंगे? तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी, यही आपका सही हो जाएगा। अगला है, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? तो निरंतर मूल्यांकन होते रहने से जो शिक्षार्थी हैं उनमें परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं रहता है, यही जो है आपका सही हो जाएगा। अगला है, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, चुनकर चरना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वास्थ्य अस्थियों के लिए आवश्यक है? तो ऑप्शन नंबर फोर आपका कैल्शियम और विटामिन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 137 है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। ऑप्शन मैं यहाँ पर दे रहा हूँ आपको क्योंकि इसका उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताना है। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, इस वीडियो का आपके लिए यही प्रश्न है। सन दो हज़ार 14 का जो हमने सेट सॉल्व कराया था वहाँ पर हमने इसको क्लियर तरीके से बताया था, ऑप्शन जो है उनको भी जो है वो एक्सप्लेन किया था। तो यदि आपको अब पता है तो आप इसे कमेंट सेक्शन में अवश्य बताइए कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है। देखते हैं कितने लोग जो है इसका उत्तर सही बताते हैं। अगला प्रश्न 138 देख लेते हैं कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि आधारित है, तो किस पर आधारित है? ऑप्शन फोर शिक्षण विधि के सिद्धांतों पर आधारित होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम क्या है? तो सबसे निचली परत का नाम है क्षोभ मंडल। अगला है विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का नाम, तो विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी जो है वो स्कर्वी होती है। विटामिन बी की कमी से जो है वो बेरी बेरी होता है। ए की कमी से जो है वो रतौंधी होता है। और थकान जो है वो जो रक्त है उसमें लौह की कमी से होता है। तो थकान रक्त में लौह की कमी से, विटामिन ए की कमी से रतौंधी, बी की कमी से बेरी बेरी, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी। अगला प्रश्न 141 है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन है? तो कौन है इन चारों में से? सही होगा ऑप्शन नंबर तीन, किरण बेदी। जन्मी कहाँ थी है? अमृतसर पंजाब में 1972 में, और यही जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 142 है, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गैंडे वाला वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? सभी लोग जानते हैं काजीरंगा जो है वो सही हो जाएगा। स्थिति की बात करें तो काजीरंगा कहाँ है? अब सभी जानते हैं काजीरंगा जो है वो वन्यजीव अभ्यारण्य असम के गोलाघाट एवं नौगांव जिलों में स्थित है और यह अभ्यारण्य एक सींग वाला जो गैंडा है उसके लिए बहुत प्रसिद्ध है। और विश्व के लगभग आप कह सकते हैं दो तिहाई एक सींग वाले जो गैंडे हैं वो यहीं स्थित हैं, या कह सकते हैं इनका यहीं पर आवास है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? तो बेसाल्ट जो है आपका सही हो जाएगा। आग्नेय चट्टान का निर्माण ज्वालामुखी जो उद्गार है उसके समय निकलने वाला जो लावा होता है जिसको हम मैग्मा कहते हैं, पृथ्वी के अंदर बाहर ठंडा होकर जमने से होता है। इसके उदाहरण में आपका ग्रेनाइट है, बेसाल्ट है, पेगमेटाइट है, डायोराइट है, ये सभी हो जाएंगे। चट्टानों से भी आपका प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए मैंने नाम भी बता दिए हैं, ध्यान रखिएगा। प्रश्न अगला है, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? यहाँ पर देखिए ऑप्शन ही इंग्लिश में दे रखे हैं, तो यदि आप हिंदी में रटे हैं तो आप यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं। सही होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, जिसे हम कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, और इसी को हम हिंदी में कहते हैं समताप मंडल। तो हिंदी में इंग्लिश में नाम दोनों में पता होना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, सिख धर्म के संस्थापक निम्न में से कौन हैं? तो कौन है? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, गुरु नानक देव। गुरु नानक देव का जन्म 1469 में पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था। ऑप्शन फोर आपका सही हो जाएगा। प्रश्न अगला 146, भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र है कौन सा है? तो ये जो है वो सिस्मोग्राफ हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं एक सौ सैंतालीस, दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? तो कौन सा होता है? ये जो है वो 22 दिसंबर होता है। इसको सूर्य जो है वो मकर रेखा पर ना कह सकते हैं लंबवत चमकता है। सूर्य जो है वो मकर रेखा पर लंबवत चमकता है, जिससे दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन और रात जो है वो छोटी होती है। यही जो घटना है वो मकर संक्रांति या शीत अयनांत भी जो है वो कहलाती है। अगला प्रश्न 148, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम क्या है? तो क्या है ये जो है वो स्वामी दयानंद सरस्वती है। इसकी अन्य रचनाओं में आप कह सकते हैं वेद भाष्य भूमिका, या कह सकते हैं ऋग्वेद भाष्य, बहुत सी ऐसी हैं, परंतु जो मेन है वो सत्यार्थ प्रकाश ही है। तो ध्यान रखिएगा, आपका ऑप्शन वन जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 148 है, बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, असम जो है इसका है। ध्यान रखिएगा असम की बहू, इस टाइप से एक ट्रिक भी जोड़ सकते हैं कि असम की बहू, इस टाइप से जो है वो ध्यान रखिएगा। इसके अलावा तमिलनाडु की बात करें तो इसका भरतनाट्यम है। राजस्थान की बात करें इसका घूमर है, मैं लोक नृत्य की बात कर रहा हूँ जो प्रश्न में पूछा गया है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो इसका जो है वो कथक है। तो ये सारे हो गए इन सभी के लोक नृत्य। लोक नृत्य है, मेला है, इन सभी से प्रश्न पूछा जा सकता है क्योंकि आपके जो है वो कोर्स में सारी चीज़ें हैं। अगला प्रश्न 150 है, खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? तो ये जो है वो आपका ऑप्शन नंबर तीन खाद्य जाल जो है वो कहा जाता है। तो तीस प्रश्न हमारे यहाँ पर समाप्त हुए सन 2014 के। एक सेट हम ईयर का और देखेंगे, तीस प्रश्न वो देखेंगे हम सन 2016 का। सन 2016 कराने से पहले मैं आपको बताऊँ कि सन 2014 में और 15 में आपका जो है वो पेपर नहीं हुआ था। 15 में जो पेपर हुआ था वो थोड़ा सा लेट हुआ था, इसलिए वो 15 वाला पेपर सन 2016 में हुआ था। तो 16 में आपके दो बार पेपर हुए, एक आपका 2 फरवरी को 2016 में, एक आपका 19 दिसंबर को। तो यहाँ पर हम फरवरी वाला जो है वो देख रहे हैं। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 121। बाकी जो प्रश्न है हमारे यानी कि तीन साल के, एक हमारा 2016 वाला दिसंबर वाला, एक 2017 वाला और एक 2018 वाला, वो हम इसी वीडियो के सेकंड पार्ट में जो है वो कंप्लीट कर देंगे। यानी कि टोटल 90 प्रश्न बाकी बचे हम अगले वाले पार्ट में देखेंगे। तो ये आखिरी 30 प्रश्न हमारे होंगे। प्रश्न है आपका 121, प्रेक्षण जो है विधि उसकी सीमाएँ जो हैं वो हैं, तो कौन सा सही होगा? सही होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, उपरोक्त सभी, यानी कि ये विधि मितव्ययी नहीं है। इस विधि में प्रेक्षण सूक्ष्मता से ना करने पर प्राप्त परिणाम अधिक वैध और विश्वसनीय नहीं होते हैं और इस विधि से व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन संभव नहीं है। तो आपका ऑप्शन चारों ही जो है वो सही हो जाएंगे। और एक चीज़ आपने नोटिस की, तो जैसे जैसे 2011 से लेकर हम सन 2018 की ओर बढ़ रहे हैं तो पेडागॉगी वाले क्वेश्चन भी आपके धीरे धीरे आप पूछे जाने लगे हैं, जैसे कि मैथ में भी आपको देखने को मिलेगा। प्रश्न अगला, इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या है? तो सही होगा जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित जो तंत्र है उसको जो है वो कहते हैं। अगला प्रश्न 123 देखते हैं, मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ जो है वो क्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न था, जब हमने सेट सॉल्व कराया था तो आपको बताया था कि सबसे बेस्ट जो आपका ऑप्शन है वो ये है कि हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क की आज्ञा अनुसार कार्य कर सकते हैं। अगला प्रश्न है 124, भूकंप की तीव्रता मापने के यंत्र को क्या कहते हैं? तो ये जो है वो सिस्मोग्राफ कहते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है? तो कौन सा है? ये जो है वो बुध है। ग्रहों की स्थिति भी अवश्य ध्यान रखिएगा। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, इनको क्रम से अवश्य ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 126, गिर राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? तो मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई गिर गया तो वो गुजर जाता है, तो गुजर से क्या याद रखेंगे? गुजरात। ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निरीक्षण विधि जो है उसकी विशेषता कौन सी नहीं है आपको बताना है। तो तीसरा ऑप्शन होगा कि ये एक बाल केंद्रित विधि है जिसमें शिक्षक एवं प्रशासक के रूप में होता है, ये जो है आपकी विशेषता नहीं है। और एक चीज़ और बता दूं, ये जो गुजरात वाला आया था गिर राष्ट्रीय पार्क, इसके बारे में ये जो है एशियाई बब्बर शेरों के लिए जो है वो प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न 128 है, पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण है। तो लक्ष्य केंद्रित विधि भी होती है, सृजनात्मक विधि भी होती है, चयनात्मकता भी होती है, और ये सभी आपका ऑप्शन फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है, किसी पारितंत्र में तत्वों का चक्रण क्या कहलाता है? तो ये जो है वो जैव या जीव भू रासायनिक चक्र आप इसे कह सकते हैं। अगला प्रश्न है कि चिपको आंदोलन के प्रणेता जो हैं वो कौन हैं? तो ये जो है वो सुंदरलाल बहुगुणा हैं। अगला है, इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या होती है? तो इंसुलिन एक जो है वो प्रोटीन होता है। इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति प्रोटीन होता है। ये जो कार्बोहाइड्रेट उपापचय है उसके लिए कह सकते हैं महत्वपूर्ण होता है, और जो शर्करा और वसा है उसके निर्माण में भी जो है ये सहायक होता है, और प्रोटीन संश्लेषण को भी कह सकते हैं ये प्रेरित करता है, और ये पेशियों में ग्लूकोज उपापचय को भी तीव्र करता है। अगला है, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, पराग कोश में जो है वो होता है, और इसी पराग कोश से परागण निकलते हैं जो कि परागण में भाग लेते हैं। अगला प्रश्न 133 है, जैविकी समुदाय में प्राथमिक उपभोक्ता हैं, ये जो है वो शाकाहारी होते हैं। ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि कौन सी है? तो ये जो है वो कौन सी है ये आपको बताना है। सही होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, पैरासीटामोल, ये जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 135 है, दही निर्माण के लिए कौन सा सूक्ष्मजीवी उत्तरदायी होता है? तो लैक्टोबैसिलस जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 136, मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? तो ये जो है वो लैंडस्टीनर ने की थी, कार्ल लैंडस्टीनर इनका पूरा नाम था। और मानव रुधिर वर्ग के प्रकार की बात करें तो ए, बी, ए, बी और ओ, ये जो है वो मुख्यतः डिवीजन किया गया है। अगला है प्याज, आलू, अदरक है, तो ये क्या है? तो ये सभी जो हैं वो तना होते हैं। प्याज के तने का वह भाग जो भूमि के अंदर पाया जाता है वो आपका कह सकते हैं भूमिगत तना कहलाता है। और भूमिगत तने में पर्व संधियाँ भी होती हैं, पर्ण कलिकाएँ होती हैं, शल्क पत्र होते हैं। और जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो हल्दी, प्याज, केला, फर्न, आलू, लहसुन, अदरक, अरबी, ये सभी जो हैं वो भूमिगत तने के ही उदाहरण होते हैं। अगला प्रश्न, एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव इनमें से कौन सा है? ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, पैरामीशियम जो है आपका जो एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव है उसमें आता है। अमीबा भी आता है, इसी प्रकार हिस्टोलिटिका भी आता है, युगलिना भी आता है, ये सभी एक कोशिकीय जीव के उदाहरण में आ जाएंगे। अगला है, निम्न में से कौन सा पादप उत्पाद साबुन का विस्थापन है? तो कौन सा है? ये जो है वो रीठा जो है वो सही हो जाएगा। रीठा जो है भारत में पाया जाने वाला एक प्रमुख पादप उत्पाद होता है। इसका हल्का रंग जो है वो, या कह सकते हैं हल्का हरा रंग जो है वो होता है। और रीठा का सिखाया हुआ फल है, शैम्पू है, डिटर्जेंट है, साबुन है, अलग-अलग सेंस से आप कह सकते हैं इसका यूज जो है वो होता है। और सुनार लोग जो है इसे सोना, चांदी और दूसरी जो कीमती धातुएं होती हैं उनको चमकाने में भी जो है वो इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाहनीय ईंधनों में से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है? तो संपीड़ित प्राकृतिक गैस, ये जो है आपका सही हो जाएगा, जिसे हम ऑलरेडी आपको ऊपर बता चुके हैं कि सीएनजी जो है वो कहते हैं, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। और यहाँ पर जो ऑप्शन तीन है, द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी, इसका प्रयोग घरों में रसोई गैस के रूप में होता है, ये चीज़ आपने देखी भी है। अगला प्रश्न है, गैसीय अपशिष्ट की बात करें तो कौन सा है गैसीय अपशिष्ट? आपका लकड़ी कोयला से जलने वाला धुआं हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन से पौधे दूर दूर प्रसारित होंगे? तो सही होगा आपका फल द्वारा प्रकीर्णित पौधे। अगला है, जब एक जीव लाभ लेता है बिना दूसरे सहवासी जीव को प्रभावित किए तो क्या कहलाता है? तो ये जो है वो सहभोजी कहलाता है। जैसे कि मांस, फर्न, आर्किड, ये सभी जो हैं आपका उदाहरण हो जाएंगे। अगला देखते हैं कि जब मोर जो है वो सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधों को खाते हैं, तो मोर जो है उसका पोषण तल जो है वो क्या होगा? तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर जो है वो हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा कायांतरित शैल का उदाहरण है? तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, संगमरमर जो है वो हो जाएगा। अगला प्रश्न 146 है, महासागरों में निम्न में से कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो ये जो है वो सोडियम क्लोराइड जो है वो पाया जाता है, जिसे हम NaCl कहते हैं। समुद्री जल में 77.8% तक जो है ये पाया जाता है। दूसरे स्थान पर यदि आपसे पूछ लिया जाए तो ये जो है वो मैग्नीशियम क्लोराइड जो है ये दूसरे स्थान पर आपका आ जाएगा, जिसका परसेंटेज 10.9% होता है। तीसरे स्थान पर यदि आपसे पूछ लिया जाए तो क्या हो जाएगा? मैग्नीशियम सल्फेट, जो कि 4.7% होता है।
अगला प्रश्न एक सौ सैंतालीस है, राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? तो कौन करता है? ये जो है वो उपराष्ट्रपति करता है। अगला प्रश्न 148 है, निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? तो ये जो है वो काली मिट्टी का है। 149 प्रश्न है, जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधे जो हैं उन पर निर्भर रहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें जो है वो प्रथम चरण उपभोक्ता कहते हैं। और अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है आपका 150 की प्लेग जो है वो क्या है? तो ये जो है वो एक जीवाणु जनित बीमारी होती है। ये बेसिलस पेस्टिस नामक जो जीवाणु होता है उससे फैलता है। जीवाणु का नाम ध्यान रखिएगा, बेसिलस पेस्टिस नामक जीवाणु से फैलता है। और इसका जो संक्रमण है वो चूहों पर पाए जाने वाले जो पिस्सू होते हैं उनसे जो है वो होता है। इनके शरीर पर जो प्लेग है उसका बैक्टीरिया भी रहता है। तो प्लेग आपका एक जीवाणु जनित बीमारी में आ जाएगा। तो इसी के साथ हमारे टोटल चार साल जो हैं उनके हमने सेट के पर्यावरण के प्रश्न देखे, बाकी बचे तीन साल भी जो है हम अगले वाले पार्ट में देख लेंगे। तो दो वीडियो में सभी हमारे प्रश्न प्रीवियस ईयर के कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और यदि कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में लिख के अवश्य पूछिएगा। इसके अलावा जो मैंने प्रश्न पूछा था माउंट एवरेस्ट वाला, माउंट कंचनजंगा वाला, वो अवश्य कमेंट सेक्शन में यानी कि वीडियो का मेन कमेंट है वहाँ पर अवश्य बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।